Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को हील और पॉजिटिव कर रहे होंगे। व्यूअर्स, आज रात आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनके मन में आपको लेके क्या थॉट चल रहे हैं, चलिए देख लेते हैं। ये रीडिंग जनरल, कलेक्टिव और टाइमलेस रहेगी। सभी के लिए रीडिंग की जा रही है, तो हो सकता है हर एक से हर एक बात रेजोनेट ना हो। जो बातें आपसे रेजोनेट हो वो रख लेना, बाकी को इग्नोर कर दीजिएगा। रीडिंग से अगर आपको क्लैरिटी मिलती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं आप जिस व्यक्ति के बारे में सोच रहे हो उस व्यक्ति के दिल दिमाग में आपको लेके आज रात क्या कुछ चल रहा है। Wow, first card, first card ही आपके लिए आया है सोलमेट का। ठीक है, तो शुरुआत ही जब इतनी ज़बरदस्त हुई है तो कहने ही क्या। नेक्स्ट कार्ड आया हमारे पास कम्युनिटी का, not for you, we have message in the bottle, peace, yang, wow, loyal heart, to be fair and the exchanging gifts coming to edge. Bottom the deck से आया है। सो आई होप सो आपको सारे कार्ड्स नज़र आ रहे होंगे। ये रीडिंग सभी के लिए है, सभी राशियों के व्यक्तियों के लिए है। तो आप किसी भी व्यक्ति के लिए, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड कोई भी व्यक्ति हो आपका, आप उसके लिए रीडिंग ये देख सकते हैं। सबसे पहले ही कार्ड व्यूअर्स हमारे पास जो आता है that is a soulmate card, और ये अपने आप में सारी जो कहानी है, जो हकीकत है, वो बयां कर देता है कि आपके पर्सन आपको राइट नाउ किस तरीके से देखते हैं। ठीक है, वो व्यूअर्स आपके लिए ऐसा फील करे जैसे कि आप उनके लिए सब कुछ हो। ठीक है, कि वो आपके बिना रह नहीं सकते, वो आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं, वो आपसे जुड़ना चाहते हैं, वो आपको हग करना चाहते हैं, वो आपके साथ में टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, वो आपसे प्यारी प्यारी बातें करना चाहते हैं, वो अपने गिले शिकवे आपके साथ में दूर करना चाहते हैं। ये एनर्जी यहाँ पर ये क्लैरिफाई करती है कि कहीं ना कहीं व्यक्ति के लिए आप राइट नाउ उनके लिए कितने ज़रूरी हो। ठीक है, तो इन कार्ड्स को हम क्लैरिफाई करते चलते हैं। नेक्स्ट कार्ड हमारे पास क्योंकि कम्युनिटी का है, कम्युनिटी एक तरह से अपने आप में ही एक बंधन को बताता है कि इनके लिए आपसे जुड़ना कितना ज़रूरी है। ठीक है, तो प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं सोलमेट की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है, वो इनको सोलमेट की एनर्जी में क्यों देख रहे हैं राइट नाउ। यस, आपकी तरफ आपके पर्सन काफ़ी अट्रैक्टेड है। एक जैसे कहते हैं ना कि खुमार सा है आपके लिए आपके पर्सन के दिल में, दिमाग में। वो इस कनेक्शन में आगे बढ़ना चाहते हैं, वो आपको पाना चाहते हैं। ये एनर्जी एक रोमांटिक होना दिखाती है किसी की तरफ, तो कहीं ना कहीं आपका पर्सन आपको लेकर रोमांटिक भी हो रहा है। वो आपको लेकर सॉन्ग सुन रहे हैं, कुछ में भी ऐसे सॉन्ग जिसमें एक एक प्यार करने वाला दूसरे प्यार करने के वाले के साथ में होता है और उसे कितना मिस करता है। ये उस तरह के सॉन्ग राइट ना आपके पर्सन आपको लेकर यहाँ पे सुनते हुए नजर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स आपके लिए आपके पर्सन की जो फीलिंग्स है वो एक Day by day, day by day यहाँ पे इंक्रीज करती चली जा रही है, ठीक है। उनको आपकी ज़रूरत जो है वो इनको, इनको अकेले रहने के लिए, जैसे कहते हैं ना, अकेला व्यक्ति जो है वो रह नहीं पा रहा, झटपटा रहा है कहीं ना कहीं अपने प्यार से मिलने के लिए, अपने प्यार के पास में होने के लिए, ये वो एनर्जी है। तो आपके पर्सन व्यूअर्स इस वक्त कहीं ना कहीं आपको लेके काफ़ी रोमांटिक होते हुए यहाँ पे नजर आ रहे हैं, आपकी ज़रूरत को यहाँ पे महसूस करते हुए नजर आ रहे हैं। उनसे जैसे ये रात काटनी ही बड़ी भारी सी पड़ रही है उनको, ऐसा कुछ यहाँ पे नजर आ रहा है। कम्युनिटी यहाँ पे क्यों आई है? लवर्स की एनर्जी, देखो यहाँ पे कार्ड्स खुद ब खुद आ रहे हैं। तो आपका पर्सन व्यूअर्स आपके साथ में एक ऐसा रिश्ता महसूस करता है। मैंने बोला ना कम्युनिटी अपने आप में एक रिश्ता है। तो आपके लिए व्यूअर्स आपका जो पर्सन है वो आपके साथ में होना चाहता है। जैसे हो सकता है भाई कहीं व्यक्ति आपका दूर रहता हो, दूर गया, गया हुआ हो। यहाँ पे मुझे यूनिटी भी एनर्जी दिख रही है कम्युनिटी के साथ साथ। तो हो यहाँ पे व्यूअर्स देखो एनर्जी यहाँ पे क्या बता रही है कि ये व्यक्ति देखो बॉटम द डेक की एनर्जी आ रही है फोर ऑफ वैंड्स की, और ये एनर्जी क्या बता रही है कि व्यक्ति कहीं ना कहीं आपके साथ में एक अटूट रिश्ता क्रिएट करना चाहता है, ठीक है। आपके साथ में अगर ये कहीं ना कहीं बात मैरिज की आ रही है तो वह ये व्यक्ति आपके साथ में मैरिज करना चाहता है, या फिर ये कहें कि वो इस कनेक्शन को एक, एक नेक्स्ट लेवल लेके जाना चाहते हैं, ठीक है। तो व्यूअर्स यहाँ पर आपका जो पर्सन है वो आपके साथ में जो रिश्ता महसूस कर रहा है that is a divine counterpart रिश्ता, कि ये रिश्ता डिवाइन का है, ठीक है, डिवाइन ने उनको दिया है। लेकिन इस कनेक्शन में कुछ ऑब्स्टिकल ऐसे हैं जो उनको बार बार ये एहसास कराते हैं कि ये रिश्ता तुम्हें मिल नहीं सकता, ये व्यक्ति तुम्हारा हो नहीं सकता, तो तुम चाहे एड़ी चोटी का जोर लगा लो, ठीक है। तो ये व्यक्ति बस राइट नाउ कहीं ना कहीं चाहे सिचुएशन जो भी चल रही है उस व्यक्ति की, बेशक आपसे व्यक्ति इस समय ज़्यादा बात नहीं कर पा रहे हो या नो Contact Situation क्रिएट करे हुए हो, बट उसके दिल में आप हो, उसके दिमाग में आप हो, उसके हर जैसे कि लाइफ के हर एक सेक्टर को, जैसे कहते हैं ना लाइफ, लाइफ में हर चीज़ होती है कि अब ये भी प्रायोरिटी है, वो भी प्रायोरिटी है, मुझे ये भी करना है, मुझे वो भी करना है। आपके पर्सन का राइट ना जो फोकस है वो आप ही के ऊपर आ गया है। तो ये व्यक्ति बस कहीं ना कहीं आपको एक लवर्स की एनर्जी में देखता है, एक सोलमेट कनेक्शन आपके साथ में फील करता है, आपके साथ में रिश्ता अपना बनाना चाहता है एक। और आपका पर्सन आपको लेके ये भी सोच रहा है कि यार उनके लिए सब कुछ आप हो, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि संसार, समाज, उनका सब कुछ आप में आके सिमट गया है। उनको कहीं ना कहीं आप में सब कुछ अपना नजर आता है। उनको ऐसा लगता है कि आप अगर हो उनकी ज़िंदगी में तो उनकी ज़िंदगी कंप्लीट है, फिर उनको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा, ठीक है। बाकी चीज़ें बाद में आती है, जब एक रिश्ता बनता है तो चीज़ें बाद में क्रिएट होती है। तो आपके पर्सन आपके साथ में यही सोच रहे हैं कि आप उनकी लाइफ में हो ना तो अपने आप ही सब चीज़ें क्रिएट हो जाएंगी, तो उनको फिर किसी और चीज़ की क्या ज़रूरत है। नॉट फॉर यू यहाँ पे क्यों आया डिवाइन एंजल, प्लीज़ क्लैरिफाई करें।
हम्म, टेम्परेंस। तो व्यूअर्स यहाँ पर यही हुआ है कि कहीं ना कहीं इस व्यक्ति ने बार-बार अपने आप को इस कनेक्शन से दूर रखने की कोशिश की है, ठीक है, अपने दिमाग की कहीं ना कहीं सुनने की कोशिश की है, बहुत सारी सिचुएशन को इन्होंने देखा है और हर सिचुएशन ने इनको एक ही तरफ इशारा किया है कि ये व्यक्ति तुम्हारा नहीं हो सकता। यानी आपके कनेक्शन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं व्यूअर जो कि ये रिप्रेजेंट करती हैं कि आपका कनेक्शन इतना ईजिली नहीं बन सकता, ठीक है। इसके लिए या तो स्ट्रगल करना पड़ेगा या फाइट करनी पड़ेगी या कहीं ना कहीं स्टैंड लेना पड़ेगा, ठीक है, या कुछ आउट ऑफ द वे जाके कुछ एक्ट करना पड़ेगा जो कि करना आसान नहीं है, ठीक है। तो आपके पर्सन ने इसी वजह से कहीं ना कहीं बार-बार अपने आपको ये बताया जताया कि यार वो इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते या इतना बड़ा कदम वो नहीं उठा सकते। इसी वजह से आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं आपकी तरफ कदम बढ़ाते बढ़ाते जैसे स्टेप बैक लिया। तो अभी भी इस व्यक्ति के दिमाग में क्या है, आपको लेकर रोमांटिक है, आपको आपसे प्यार करते हैं, अपना सोलमेट मानते हैं, अपना डिवाइन काउंटर मान, मान, मानते हैं, आप ही से प्यार करते हैं, उनके दिल में कोई और नहीं है। लेकिन फिर भी आपका पर्सन आप मतलब ये सोच रहा है, ये फील कर रहा है खुद के लिए, जैसे खुद से बात कर रहा है और ये कह रहा है यार वो व्यक्ति तेरी नहीं हो सकती, वो तेरा नहीं हो सकता, ठीक है। तो उसे चाहे जितना भी चाह ले, हर चीज़ जैसे कहते हैं ना, हर चीज़ चाहने से नहीं मिलती, हर चीज़, वो एक कहावत भी है, हर किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कभी ज़मीं तो कभी आसमां नहीं मिलता। तो आप लोगों के कनेक्शन में कुछ ऐसी सिचुएशन व्यूअर्स यहाँ पे मुझे दिख रही है कि आप दोनों एक दूसरे से बेहद प्यार करते हो लेकिन अधूरे हो, मिल नहीं पा रहे हो, कनेक्ट नहीं हो पा रहे हो एक दूसरे से। एक दूसरे के साथ में मे भी हो सकता है शादी का प्लान हो आप लोगों का, लेकिन वो फुलफिल नहीं हो पा रहा है। तो कुछ इश्यूज यहाँ पे हो सकता है व्यूअर्स। देखो यहाँ पे एनर्जी ये दिखा रही है कि कहीं ना कहीं जस्टिस भी आया है, ठीक है। तो देख लेते हैं पहले इन कार्ड्स को क्लेरिफाई करते हैं। मैसेज इन द बॉटल यहाँ पे क्यों है? आपका पर्सन व्यूअर्स देखो आपके इस रिलेशनशिप में आपको बात तक नहीं कर पा रहा, मैसेज की एनर्जी यहाँ पर आ रही है, यानी कुछ लिखना चाह रहा है आपका पर्सन आपको लेके, लिखते लिखते जो है वो उस मैसेज को आप तक डिलीवर नहीं कर रहा, जैसे आपको अपने दिल का हाल बयां कर देना चाहता है। मतलब कहीं ना कहीं इस व्यक्ति की एनर्जी यहाँ पे क्या आ रही है, जैसे कि हो सकता है इनके हाथ में मोबाइल वगैरह है इस समय और ये उसको आ, आपको कम्युनिकेट करने के बारे में यहाँ पे सोच रहे हैं, नंबर तक मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर आपके लिए इन्होंने कोई बहुत लंबा चौड़ा सा उन्होंने मैसेज वगैरह लिखा लेकिन उसको सेंड नहीं किया, ठीक है, रुक गए, अचानक से रुक गए, क्योंकि कहीं ना कहीं व्यूअर्स यहाँ पर ये है कि चीज़ें इन्होंने ब्लॉक कर रखी है, पॉज कर रखी है अपनी तरफ से। ये आपको प्यार भी करते हैं लेकिन दिखाते नहीं हैं, अपने अंदर छुपा के रखते हैं व्यक्ति प्यार। क्यों? इसका रीज़न व्यूअर्स हम यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे। पीस की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है डिवाइन एंजल? तो इनकी लाइफ में व्यूअर्स इस समय कहीं ना कहीं कुछ ऐसा चल रहा है जो बॉटम से हमारे पास आ रहा है हैंगमैन का। तो या तो वक्त आपका व्यूअर्स आप दोनों का साथ नहीं दे रहा है, या फिर ये कहें कि इस समय चीज़ें स्टक हो गई हैं, ठीक है। स्टक इसलिए हो गई व्यूअर्स क्योंकि आपका जो पर्सन है इनकी लाइफ में मुझे थोड़ी उथल-पुथल भी नज़र आती है, यानी आपका पर्सन किसी ऐसे सिचुएशन में जहाँ पर ये बहुत ज़्यादा चीज़ें मतलब इनकी कहते हैं ना अग्रेसिव हुई पड़ी इनकी लाइफ में, इनकी फैमिली में ऐसा कुछ यहाँ पे पॉसिबल है जहाँ पर मतलब अग्रेशन बहुत ज़्यादा है, पीस नहीं है, मेंटल पीस नहीं है। तो आपका पर्सन व्यूअर्स यहाँ पे उस अग्रेशन को कहीं ना कहीं हैंडल या कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, या उस एग्रेशन की वजह से।
ठीक है, आपकी तरफ कोई कदम नहीं बढ़ा रहा। तो एक रीज़न व्यूअर्स यहाँ पर ये भी है कि उसको ये पता है कि अगर उन्होंने आपकी तरफ कदम बढ़ाया तो चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा उनको फिर हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा। तो आपके पर्सन व्यूअर्स आपकी तरफ आना तो चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने खुद को स्टक कर रखा है। और खुद को स्टक इसलिए नहीं कर रखा है कि ये खुद से आपकी तरफ आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं, नहीं, सिचुएशन ने, हालातों ने उनको आपकी तरफ आगे बढ़ने से कहीं ना कहीं रोका हुआ है। अदरवाइज आपका पर्सन आपके लिए तो कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना, बहुत बहुत प्यार में है आपके। एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स यहाँ पे क्यों आए डिवाइन एंजल? हाई प्रीस्टेस की एनर्जी आ रही है व्यूअर्स। तो यहाँ पर मैं ये देख सकती हूँ कि व्यक्ति जो है, देखो कुछ बातें आपकी तरफ से भी हो सकती है, मैं यहाँ पर यही बोलूँगी, कुछ बातें ऐसी हो सकती है जो आपके पर्सन ने भी आपको नहीं बताई थी इन the past. तो यहाँ पे कुछ ना कुछ तो सीक्रेट्स है व्यूअर्स, जो यहाँ पे पहले एक्सचेंज होना बहुत ज़रूरी है, या फिर वो चीज़ें जो सामने आई हैं उसने हालात बदल दिए, इस कनेक्शन के जज्बात बदल दिए, ठीक है। तो यानी इस कनेक्शन में कुछ चीज़ें ऐसी थी, चाहे वो आपकी तरफ से हो, चाहे वो आपके पार्टनर की तरफ से हो, बट उसी ने यहाँ पे ब्लॉकेजेस क्रिएट करे, यानी चीज़ें क्लियर नहीं हुई। जब ये कनेक्शन बना आप लोगों का तो चीज़ें क्लियर नहीं थी, कुछ छुपाया गया, मे बी इस इंटेंशन से छुपाया गया आपके साथ में, क्योंकि अगर वो आपको सब कुछ पहले ही बता देते तो शायद आपको, आप उनको अपनी लाइफ में कभी नहीं आने देते, ठीक है, आप उनसे कभी नहीं जुड़ते, आप इस प्यार में कभी नहीं पड़ते। तो कुछ ना कुछ तो यहाँ पे सीक्रेट इंटेंशन थी व्यक्ति की जो उसने आपसे छुपा ली, हाइड कर ली, और उसी वजह से व्यूअर्स आपके कनेक्शन में ये सारा का सारा जो है मेस क्रिएट हो गया। अब आपका पर्सन व्यूअर्स यहाँ पे ऐसा नजर आ रहा है कि उन सीक्रेट को यहाँ पे रिवील करने की बात कर रहा है, उसको आपके साथ में शेयर करने की बात कर रहा है। जो उसके, जो आपको किसी और से पता चला, अगर वो इनसे ही पता चलता तो शायद हालात कुछ और होते। तो आपका पर्सन व्यूअर्स यहाँ पर ये भी कहीं ना कहीं चाह रहा है कि देखो वो अपनी तरफ से आपको बताए, लेकिन वो अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा है, क्योंकि अब आपका जो परसेप्शन है उसको लेके कहीं ना कहीं डिफर डिफर हो डिफरेंट हो चुका है। और यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है व्यूअर्स, आप जिस व्यक्ति के लिए यहाँ पे रीडिंग देख रहे हो, कुछ लोगों के लिए बोलूँगी मे बी, देखो हर एक मत ये रीडिंग को, मतलब ये जो बात मैं अभी आपको बोलने जा रही हूँ अपने ऊपर मत लेना, फिट एडजस्ट करने की कोशिश मत करो, जो आपको सीधे सीधे चीज़ें समझ में आ रही हैं आप उनको रखो। आपका पर्सन पहले से हो सकता है मैरिड है, ठीक है, या किसी कनेक्शन में ये पहले से ही थे, उस कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम वगैरह चल रही थी या जो भी था, लेकिन ये आपकी तरफ अट्रैक्ट हुए और आपसे जुड़ गए, लेकिन उन्होंने आपकी आपको अपनी लाइफ का जो डार्क सीक्रेट था, जो एक ऐसा पार्ट था जो उन्होंने आपसे छुपा लिया, वो उन्होंने आपको नहीं बताया, और बाद में वो आपके सामने चीज़ें आई तो आपके लिए वो चीज़ें एक्सेप्ट करना, डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने इस व्यक्ति के साथ में ऐसा सोचा नहीं था। आपने तो सोचा था यार व्यक्ति आपसे सिर्फ प्यार करता है तो ठीक है, प्यार करता है तो आगे बढ़ जाना चाहिए, लेकिन वो चीज़ें बाद में सामने आने से चीज़ें कहीं ना कहीं मैसअप हो गई हैं। अब आपको उस व्यक्ति के ऊपर ट्रस्ट नहीं है, ठीक है, अब आप उस व्यक्ति के इंटेंशन पर ट्रस्ट नहीं कर रहे हो। आपको दिख रहा है कि व्यक्ति प्यार कर रहा है, लेकिन इस प्यार का आपके लिए फिर अब कोई मायने नहीं रह जाता।
कि जब व्यक्ति आपके साथ में आगे नहीं बढ़ सकता, ठीक है, आपके साथ में चीज़ें क्लियर करके नहीं चल सकता, तो इन फ्यूचर भी चीज़ें मैसअप होंगी। तो आपने कहीं ना कहीं अपने आप को स्टेप बैक किया हुआ है, वो एनर्जी भी गाइज यहाँ पे दिख रही है। और आपके पर्सन भी यहाँ पे कहीं ना कहीं अपने आप को मतलब कंट्रोल करे हुए हैं, मतलब जो उसी वजह से लटक गए ना आपके पर्सन, है ना। तो टू बी फेयर की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है डिवाइन एंजल? अब आप समझ गए होंगे रीज़न क्या है यहाँ पे। टू बी फेयर यहाँ पे क्यों आया है? यस, आपको इस कनेक्शन में फेयरनेस चाहिए थी, आपको इस कनेक्शन में, क्योंकि आप ऑनेस्ट थे, आपने इस कनेक्शन को पूरी ऑनेस्टी के साथ में निभाया, आपने इनको अपने बारे में सब कुछ बताया, सब कुछ अपने अपने रिलेशनशिप के बारे में, आपका अगर आपकी लाइफ में कोई और था या थी, आपने वो जब इनको रिवील कर दिया, आपने अपने इंटेंशन के सामने हर चीज़ रखी, तो इस व्यक्ति ने क्यों नहीं रखा? ये कनेक्शन में जस्टिस क्यों नहीं हुआ? ठीक है, चीज़ें ऑनेस्टी के साथ में क्यों लेके नहीं चली गई, इक्वल गिव एंड टेक क्यों नहीं हुआ? तो व्यूअर्स यहाँ पे यही रीज़न है जो कहीं ना कहीं आपको भी कनेक्शन से मूव ऑन करने के लिए कहीं ना कहीं मजबूर कर गया। देखो, आप एक ऐसे व्यक्ति नहीं हो जो कहीं ना कहीं दूसरे की मजबूरी का फ़ायदा उठाए, ठीक है, आप ऐसे व्यक्ति नहीं हो। तो आपने व्यूअर्स यहाँ पे इनको यही किया कि यार कहीं ना कहीं मैं गलत नहीं हो सकती, दूसरा गलत हो सकता है तो ठीक है, लेकिन मैं गलत नहीं हो सकती। अगर मैं भी उसकी तरह हो जाऊँ, आपने ये इंटेंशन कहीं ना कहीं रखी कि अगर आप भी उसकी तरह हो जाओ तो आप में और उसमें क्या फ़र्क रह गया, ठीक है। तो आपने जैसे ओवरऑल वेलबींग, ओवरऑल गुड के लिए, ताकि चीज़ें और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना हो, मैसअप ना हो, आपने इस कनेक्शन से मूव ऑन किया, ठीक है। आपका मूव ऑन करना बहुत ही समझदारी भरा यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिसीजन नज़र आता है, क्योंकि आपको इसके अलावा कुछ और नज़र नहीं आया रास्ता, ठीक है। आपने ये डिसीजन ऐसे ही नहीं है कि बहुत जल्दबाजी में लिया हो या गुस्से में लिया हो, नहीं, ये डिसीजन बहुत सोच समझ के लिया हुआ डिसीजन है। स्टिल आप इस व्यक्ति से कहीं ना कहीं बहुत प्यार करते हो, करा भी है, ठीक है, पास्ट में भी, और मे बी आपके लिए इस कनेक्शन की यादें भुला पाना मुश्किल है, उससे आगे बढ़ पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी आप यहाँ से ट्राई कर रहे हो और ये इस कनेक्शन में इस व्यक्ति को दिख भी रहा है, ठीक है। और ये व्यक्ति बस आपको रोकना चाहते हैं आपके लिए, क्योंकि न्यू लाइफ यहाँ पे स्टार्ट करना चाहते हैं। सो प्लीज़ यूनिवर्स क्लैरिफाई करें न्यू लाइफ यहाँ पे क्यों आई है कार्ड। वैसे अगेन जस्टिस आया है, ठीक है, न्यू लाइफ यहाँ पे क्यों आई है? तो आपका पर्सन व्यूअर्स आपको देखो जाने तो नहीं देना चाहता, इनको कहीं ना कहीं आपका जाना बहुत अखर रहा है, बहुत दर्द दे रहा है, बहुत पेन दे रहा है। ये व्यक्ति व्यूअर्स इस कनेक्शन में आपके साथ में फिर से आना चाहते हैं, एक न्यू जर्नी आपके साथ में शुरू करना चाहते हैं, ठीक है। वो आपको ये बोलना चाहते हैं कि देखो उनकी इंटेंशन आपको मे बी सच ना बताने की इसीलिए थी क्योंकि वो आपको खोना नहीं चाहते थे, वो आपकी तरफ बहुत आकर्षित थे तब भी और आज भी हैं। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वो आपके साथ इतने इतना आकर्षण फील करेंगे कि आपके बिना रह भी नहीं पाएंगे या फिर आपसे जुड़ना ही चाहेंगे। तो आपका पर्सन यहाँ पर आपको ये बोल रहा है कि भाई आपके लिए उनके मन में इतना स्ट्रांग आकर्षण था, इतना स्ट्रांग था कि आप उनके अंदर, आप उनको वो नजर आए व्यक्ति जिसको अपनी लाइफ में देखना चाहता था। उसकी लाइफ में आप ही की कमी थी, आप जैसे किसी व्यक्ति की कमी थी, आप जैसे प्यार करने वाले की कमी थी, और उनको आपके अंदर वो कंप्लीट एनर्जी नजर आई, वो प्यार करने वाला नजर आया। तो इसलिए इन्होंने अपनी इंटेंशन जो है आपके साथ में क्लियर नहीं करी। बस उन्होंने आपके साथ में, आपके साथ में होना चाहा, आपके साथ में टाइम बिताना चाहा, आपका प्यार पाना चाहा। उनके सिर्फ इतनी ही तो गलती थी। आपका पर्सन आपको यही बोलना चाह रहा है कि तुम्हारा प्यार पाना चाहा, सिर्फ इतनी ही तो गलती थी। लेकिन हाँ, गलती ये भी थी कि उन्होंने आपको सच नहीं बताया अपनी लाइफ का, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं उनसे गलती भी हुई है। लॉयल हार्ट की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है डिवाइन एंजल? यस, आपके पर्सन व्यूअर्स देखो यहाँ पर आपको एक बात कहना चाहते हैं, मे बी कुछ लोगों के लिए शॉकिंग हो और आपको लगे कि यार ये क्या बात है इस व्यक्ति के दिमाग में। आपका पर्सन यहाँ पर ये भी कहना चाहता है कि देखो वो आपको जाने नहीं देना चाहता। इफ अगर आप उनके साथ रहना चाहते हो तो वो रहो आप उनके साथ में, आप उन, आपको वो हंड्रेड परसेंट देंगे अपनी लाइफ का, आपको साथ लेके चलेंगे। लेकिन हाँ, दूसरी चीज़ें जो उनको रोकती हैं आपकी तरफ आने से, स्टक करती हैं, वो उनसे ओवरकम तो नहीं कर सकते, लेकिन वो उनको भी साथ में लेके चलना चाहेंगे, ठीक है। लेकिन वो एज ए जिम्मेदारी और आप एज ए लव, ठीक है। तो ये आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि अगर आप उनका साथ देते हो तो आपके पर्सन आपके साथ को हमेशा निभाना चाहेंगे और आप ही के साथ में चलना चाहेंगे, ठीक है। तो ये दो ऐसी एनर्जी को साथ में लेके चलने की बात कर रहे हैं जहाँ पर वो आपको भी नहीं छोड़ना चाहते हैं, आपको मूव ऑन करने भी नहीं देना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप दूसरी चीज़ों को भी कहीं ना कहीं अगर स्वीकार कर सको तो कर लो। ये उनके लिए कहीं ना कहीं ब्लेसिंग से कम नहीं होगा या उनकी विश जो है कि फुलफिल हो जाएगी। ये एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है? यस, आपके पर्सन इस कनेक्शन में अगेन एक एफर्ट लगाना चाहते हैं। आपको, आपकी तरफ आपका जो पर्सन है वो एक ऑफर लेके आने वाली एनर्जी का इस यहाँ पे नजर आ रही है, यानी आपको समझाने की, आपको रोकने की, आपके, आपके सामने अपने प्यार का वास्ता देने की, ठीक है, अपना प्यार रखने की एनर्जी गाइस यहाँ पे दिख रही है। तो ये व्यक्ति व्यूअर्स आपके साथ में इस रिलेशनशिप को लेके अगेन फिर से एक एफर्ट तो लगाने वाले हैं, जहाँ पर ये आपका जो डिसीजन है वो उसको चेंज करने की बात कर रहे हैं। उनको आपका डिसीजन मूव ऑन का बहुत परेशान कर रहा है, ये रह ही नहीं पा रहे हैं। ये इस तरह के एनर्जीज में व्यूअर्स आपके जो पर्सन है वो नजर आ रहे हैं। चलिए आपके लिए कुछ और यहाँ पे चैनल मैसेज देखते हैं। सो let's see आपके लिए यहाँ पे क्या मैसेजेस आ रहे हैं। So please universe angels guide करें। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई है तो इस रीडिंग को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। पहला कार्ड आपके लिए आया है, when I think about you I usually get stuck in my thoughts. तो आपके पर्सन जब भी आपके बारे में सोच रहे हैं या सोच जो भी जब भी सोचते हैं तो आपके बारे में सोचते चले जाते हैं। उनका अपने विचारों पे, अपने दिमाग पे, अपने दिल पे कोई कंट्रोल ही नहीं रहता। वो इतने चीज़ें मतलब कहते हैं ना इमोशंस में फंस जाते हैं आपके पर्सन। और राइट ना आपके लिए आपके पर्सन यहाँ पे इमोशनल ही होते हुए नजर आ रहे हैं।
I am struggling to find the right path. तो अभी आपके पर्सन को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें क्या ना करें, ठीक है। इनके लिए क्या सही है क्या गलत है, क्योंकि इनके लिए आप भी सही हो, इनकी फीलिंग्स के अकॉर्डिंग आप भी सही हो और जो सिचुएशन है वो भी सही है, ठीक है। तो इनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। प्लीज़ डोंट जज मी, समटाइम रियलिटी इज़ डिफरेंट। तो आप उनको जज ना करें, समटाइम रियलिटी कुछ और होती है। आप उन्हें, यानी उनको कहीं ना कहीं आपने जैसा देखा जैसा पाया वो चीज़ें मे बी आपके पर्सन आपको डिफरेंट वे से दिखाना चाहते हैं, ठीक है। You always in my heart but not in my destiny. Yes, मैं बोल रही थी ना कहीं ना कहीं यहाँ पर ऐसा कुछ है आप दोनों के बीच में जो आप दोनों को एक नहीं होने देता। यही तो कार्ड यहाँ पर आया था कि यू आर नॉट, मतलब आपके लिए ये व्यक्ति नहीं है या फिर आप इनके लिए नहीं हो इन डेस्टिनी, ठीक है। तो यही कहीं ना कहीं आपके पर्सन के दिमाग में भी है कि यार not for you, not for you, कि ये तुम्हारे लिए नहीं है, ये कनेक्शन में ये व्यक्ति के साथ में तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं हो सकता। लेकिन स्टिल ये आपको अपने दिल दिमाग से नहीं निकाल पा रहे हैं, चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। My possessiveness and jealousy ruin this connection. तो आपके पर्सन भी वैसे आपको लेके पजेसिव भी हैं, जेलस भी हैं, ठीक है। और वो इस कनेक्शन को कहीं ना कहीं उन्होंने इस वजह से भी आपके साथ में चीज़ें ख़राब कर दी, मैसअप कर दी, ठीक है। उनको लगा आप कहीं ना कहीं उनके साथ में रिलेशनशिप को मे बी एंड कर दोगे या फिर कहीं ना कहीं वो आपके साथ में नहीं जुड़ सकते तो आप किसी और के हो जाओगे। तो ये कहीं ना कहीं व्यूअर्स इस व्यक्ति को फील हुआ और आपके पर्सन व्यूअर्स देखो उसका क्या, क्या नतीजा इनको मिला कि कहीं ना कहीं आपको खो बैठे हैं, ठीक है। तो ये व्यूअर्स आपके पर्सन को समझ में नहीं आ रहा कि ये अपनी पजेसिवनेस को जो उनके मन में आपको लेके है उसको कैसे कंट्रोल करें। और आपके पर्सन को आपके साथ में जो दूरियां हैं वो बहुत बहुत परेशान कर रही हैं, किल्स कर रही हैं। तो ये एनर्जी भी गाइज यहाँ पे नजर आ रही है। तो ये है रीडिंग आपके लिए। अगर ये रीडिंग आपसे हुई है रेजोनेट तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा व्यूअर्स ऐसी और वीडियोस के लिए। पर्सनल लिंक के लिए व्यूअर्स आप वीडियो में दिए हुए नंबर पे अप्रोच कर सकते हैं। तो ये थी रीडिंग आपके लिए। Bye bye, take care.